Hey guys, this is Mukul Sharma aka stufflistings. Welcome to yet another episode of Tech Stuff. Before you start watching the video, if you're new to the channel, don't forget to subscribe to stufflistings. आज की स्टार्ट करते हैं एक इंटरेस्टिंग न्यूज के साथ and Oppo Find X2 Pro smartphone. Of course मैं भी स्मार्टफोन को as my daily driver use कर रहा हूं, बट, uh, अगर हम सूत्रों की माने तो चाइना में Oppo Find X2 Pro smartphone को यूज करने से एक बनी बनाई गृहस्थी पे कुछ कलेश आ गए, because Oppo Find X2 Pro smartphone का 60x zoom जो फीचर है वो एक किसी, अ, इंसान ने यूज किया और बहुत सात समुंदर पार, जैसा आप, आपको मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूं वैसे, अ, you know, एक लड़का लड़की बैठे थे, they were involved in some activities which are not taken too kindly by this person. इसको वो चीज अच्छी नहीं लगी और, अ, जब उसने जूम वूम करके ध्यान से देखा तो वो जो, अ, लड़की थी वो इस बंदे की girlfriend थी।
म्यूजिक।
तो ऐसा भी हो जाता है, 60x zoom वगैरह हो, 100x, चांद पे तो आप पहुंच ही सकते हो, बट आपका चांद का जो टुकड़ा है वो उखड़ा उखड़ा भी हो सकता है। सो इस चीज का आपको ध्यान रखना पड़ेगा अगर आप Oppo Find X2 Pro smartphone खरीदना चाहते हैं। बट स्टिल India में अगर किसी को भी ऐसी कोई दिक्कत है तो हमारे लिए अच्छी न्यूज है, Oppo Find X2 Pro India में आया ही नहीं। आगे बढ़ते हैं सैमसंग की तरफ एंड सैमसंग के upcoming Samsung Galaxy Buds Live, जो बीन शेप्ड बड्स हैं उनकी official looking प्रोमो वीडियो अब एक निकल के आ चुकी है। अगर आप स्क्रीन पे देखेंगे ध्यान से तो this is what the Samsung Galaxy Beans Live या Samsung Galaxy Buds Live are going to look like, and इसमें हमें एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन की सपोर्ट मिल सकती है। That means ANC support वाले सैमसंग के फर्स्ट एवर टीडब्ल्यूएस जल्दी ही हमें देखने को मिलने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं एप्पल की तरफ एंड एप्पल का जो अपकमिंग आईपैड होने वाला है, आईपैड एयर 2020, उसके बारे में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज निकल के आ रही है। और those of you who wanted to purchase the iPad Air 2020, of course मेरे पास आईपैड एयर 2 पड़ा हुआ है 2016-17 का, तो मैं भी सोच रहा हूं एक स्विच करने की। और ये हम सारे लोगों के लिए एक इंटरेस्टिंग न्यूज है because iPad air जो 2020 का होगा उसका प्राइस इसके प्रीडिसेसर से कम हो सकता है। That means, uh, जो आईपैड एयर 2019 था उससे भी कम प्राइस में आपको आईपैड एयर 2020 मिल जाएगा, बट इसमें A12 processor की जगह A13 processor हो सकता है। That means price कम और फीचर ज्यादा, स्पेसिफिकेशन ज्यादा पावरफुल। इस न्यूज के बारे में आपको क्या लगा? आईपैड एयर 2020 सस्ता होगा और ज्यादा पावरफुल होगा, जो कि मेरे हिसाब से तो एप्पल की जो, अ, you know हमेशा से एक माइंडसेट रहा है उससे थोड़ा सा अलग है। कुछ अच्छा यहाँ पे हमें न्यूज मिल रही है एप्पल की तरफ से। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में आप हमें बता सकते हैं। ये तो थी एप्पल की इंटरेस्टिंग न्यूज। और अब हम बात करते हैं iOS 14 की। iOS 14 का जो iOS 14.1 2 3 आगे जो बिल्ड्स आएंगे उनमें सुनने में आ रहा है कि एक बहुत इंटरेस्टिंग फीचर मिलेगा। अब ये एंड्रॉइड वाले जो लोग हैं ना वो मेरी इस चीज को समझ सकते हैं। iOS 14.2 में या 14.1 में हमें 16 न्यू इमोजीज मिलेंगी, डोडो, पिनियाटा, पिंच्ड फिंगर्स और तेरह और थर्टीन मोर। आपको मैं स्क्रीन पे वैसे लिस्ट दिखा रहा हूं इन इमोजीज की। अगर आप एक एप्पल यूजर हैं आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग न्यूज हो सकती है, आपको 16 अलग अलग इमोजीज मिलेंगे, अब आप यूज कर सकते हो उनको। एंड्रॉइड यूजर हो तो आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो जो भी आपने मजाक वजाक करना है इस iOS 14 के अपडेट के बारे में, मैं भी साथ में होके थोड़ा बहुत हंस दूंगा। आगे बढ़ते हैं नोकिया की तरफ है। नोकिया का एक नया स्मार्टफोन जल्दी ही लॉन्च होने वाला है। इस स्मार्टफोन में आपको 5.99 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिलेगी और साथ में एक छोटी सी 3040 mAh बैटरी होगी। इसका मॉडल नंबर है Nokia T A one two five eight. अब नोकिया के तीन अलग अलग स्मार्टफोन्स जल्दी ही लॉन्च होने वाले हैं एंड ये स्मार्टफोन उनमें से एक हो सकता है। मैंने आपको कुछ टाइम पहले बताया था नोकिया 2.4 स्मार्टफोन भी लॉन्च होने वाला है, उसके साथ ही हमें ये स्मार्टफोन भी मिल सकता है और ये India में भी लॉन्च होंगे ही होंगे। आगे बढ़ते हैं सैमसंग की तरफ। सैमसंग का upcoming Samsung Galaxy Z Flip 5G smartphone, of course इसका 4G counterpart already launch हो चुका है, बट इसका जो 5G variant होगा वो ब्लूटूथ SIG certification website पे सर्टिफाई हो चुका है। इसकी सारी की सारी स्पेक्स फीचर्स हमें पता ही थी, बट ब्लूटूथ SIG पे आने के बाद इसकी ग्लोबल लॉन्च ऑलमोस्ट अब कंफर्म हो चुकी है। आगे बढ़ते हैं इन्फिनिक्स की तरफ। And Infinix Smart 4 Plus smartphone launch हो रहा है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई को। ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई को और क्या लॉन्च हो रहा है वैसे इनको इससे बेहतर दिन मुझे नहीं लगता कोई मिल सकता था, या इससे वर्स्ट दिन कोई नहीं मिल सकता था, because OnePlus Nord is also launching on July twenty first two thousand and twenty. But still Infinix के अगर आप फैन हैं तो Infinix Smart 4 Plus में आपको एक नया प्रोसेसर मिलेगा MediaTek Helio P twenty two. और एक इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पे ये है कि स्मार्टफोन में सिक्स थाउजेंड एमएएच बैटरी मिलेगी, जो कि of course I appreciate this, छह हजार एमएएच बैटरी होगी। और इसका डिजाइन भी अब कंपनी ने ऑफिशियली फ्लिपकार्ट पे रिवील कर दिया है। स्क्रीन पे मैं आपको दिखा रहा हूँ फ्रंट और बैक। इसका वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले होगी और पीछे की तरफ आपको you know एक रेक्टेंगुलर कैमरा कटआउट मिलेगा, जैसा कि नॉर्मली बहुत सारे आजकल के मॉडर्न स्मार्टफोन्स में अवेलेबल है। तीन कैमरास लग रहे हैं यहाँ पे, तीसरा कैमरा हो सकता है इन्फिनिक्स का जो एआई कैमरा होता है वो हो। तीन जीबी रैम होगी स्मार्टफोन में। इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पे ये है कि यार इन्फिनिक्स ने बहुत सारे you know weird claims किए हैं, वियर्ड क्लेम्स और टाइपोज फ्लिपकार्ट पे कर रखे हैं। यार आई हैव ऑलवेज सेड कि इन्फिनिक्स के स्मार्टफोन्स में पोटेंशियल हो सकता है अगर आप प्रोसेसर अच्छा यूज करो uh, तो ये I don't know आप में भी अच्छा परफॉर्म कर सकते हो। Entry level slash mid range segment में अच्छी इनकी एक अप्रोच और अच्छी uh, थोड़ा प्रभुत्व कह लो uh, इनका बनता जा रहा है या बन सकता है, आप लोग हमें कमेंट्स में बता सकते हैं। बट यस, टाइपोज आपको मैं स्क्रीन पे यहाँ पे दिखाना चाहूंगा। मैंने ऑफिशियली ओपनली इसको ट्वीट भी किया था, बट इन्फिनिक्स की तरफ से हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं आया है। स्टिल आपको टाइपोज दिखा रहा हूं और इन्फिनिक्स ने क्लेम किया है कि Infinix Smart 4 Plus जो स्मार्टफोन होगा वो लार्जेस्ट बैटरी और लार्जेस्ट डिस्प्ले के साथ आएगा। ऐसा कुछ वर्ड्स हैं, लार्जेस्ट वगैरह जो भी you know adjective है, मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूं। आपको क्या लगता है, क्या यह क्लेम सही है, या फिर आप रिसर्च करके हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि ये क्लेम बिल्कुल ही गलत है।
आगे बढ़ते हैं Lenovo की तरफ and Asus ROG Phone 3 launch हो रहा है ट्वेंटी सेकंड ऑफ जुलाई को, अगस्त को नहीं, ट्वेंटी सेकंड ऑफ जुलाई को। जिनको ये रेफरेंस पता चलेगा आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ट्वेंटी सेकंड ऑफ जुलाई को Asus ROG Phone 3 launch हो रहा है एंड अगेन मैंने आपको बताया था it is one of the world's first smartphones to be powered by a Qualcomm Snapdragon 865 plus processor. और Lenovo Legion Gaming Phone Pro और Lenovo Legion Gaming Phone, ये दोनों स्मार्टफोन्स में भी आपको डेफिनेटली 865 प्लस प्रोसेसर मिलना था, प्रो में एटलीस्ट मैं बात कर रहा हूं। अब एक इंटरेस्टिंग चीज यहां पे ये हुई है कि यस, एक ही दिन पे दोनों स्मार्टफोन्स लॉन्च हो रहे हैं 22 को, बट Lenovo ने यहां पे थोड़ी सी लीड ले ली है। Lenovo technically will be the world's first ever smartphone company to manufacture a smartphone which has a Qualcomm Snapdragon 865 plus processor, because again अगर हम टाइमिंग के हिसाब से देखें तो Asus ROG Phone 3 से पहले लॉन्च हो जाएगा Lenovo Legion Gaming Phone। हमारे पास आ चुका है, इसकी अनबॉक्सिंग वगैरह आपको देखने को मिल जाएगी। अनबॉक्सिंग अब कहाँ खोल दिया हमने, ये देखो, बहुत पावरफुल स्मार्टफोन है, हा? और आप एट के डिस्प्ले है इसमें, गोरिल्ला ग्लास 17, और जितने भी चीज़ें आपको फेक अनबॉक्सिंग वीडियोस में मिलती हैं वो सारी चीज़ें इसमें भी आपको मिलेंगी। टाइटल में मैं इसको यूज़ नहीं कर रहा, बट अगर आप चाहते हैं इस अमेजिंग फ़ोन को ओन करना तो आज की वीडियो में अगर हमारे कितना टारगेट रखें व्यूज़ का, सेवेंटी थाउजेंड, सेवनटीन थाउजेंड नहीं यार, ट्वेंटी थाउजेंड अगर हमने आज व्यूज क्रॉस कर लिए आज की वीडियो पे, आ, तो ऐसे मैं दस गिव अवेज करने वाला हूं आज। ये जो है ना, ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। स्मार्टफोन्स तो हमारे पास बहुत होते हैं, बट थिंक अबाउट it, ये पीछे पीछे ये नॉस्टैल्जिक फीलिंग अगर आप लेना चाहते हैं आ, तो यस, ऐसे दस आ, जो भी इसको आप कह लो, क्या कहते हैं इसको, game machine, it's called game machine. अगर आप ऐसे गेम मशीन्स को चाहते हैं कि मैं गिव अवे करूं, I will be giving away ten of these, ten of these. अच्छे खासे महंगे हैं ये, सस्ते नहीं है, ठीक है। आज की वीडियो को हम व्यूज टारगेट लेके चलते हैं ट्वेंटी थाउजेंड का। आगे बढ़ते हैं ओप्पो की तरफ and Oppo Reno 4 series of smartphones. Of course Oppo Reno 4 Pro India में तो आपको लास्ट वीक ऑफ जुलाई में शायद मिल जाएगा India में of course, but South East Asian markets में अगर आप रहते हैं, आप लोग पूछेंगे कि यार क्यों बोल रहा है इसके बारे में, बट स्टिल ट्रस्ट मी, बहुत सारे व्यूअर्स हैं और बहुत सारे stufflistings आर्मी के मेंबर्स हैं जो इन पर्टिकुलर कंट्रीज में रहते हैं बट स्टिल Tech Stuff देखते हैं, तो उनके लिए एक इंटरेस्टिंग न्यूज है। फर्स्ट हाफ ऑफ अगस्त में आपको ओप्पो रेनो 4 सीरीज आपकी आपकी कंट्रीज में भी मिलने वाली है। ऐसा ऐसा एक सोर्स ने बताया है, प्लेफुल ड्रॉइड करके एक पब्लिकेशन है, उन्होंने लिख रखा है, उनका आर्टिकल भी मैं डिस्क्रिप्शन में लगा रहा हूं। जितने भी वैसे हम चीजों के बारे में बात करते हैं डिस्क्रिप्शन में सोर्स लिंक उनके लगा ही देते हैं। आगे बढ़ते हैं iQOO की तरफ। iQOO ने कुछ टाइम पहले अनवील किया था अपना 120 वॉट्स का फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी चाइना में, और उसके बारे में बोला था कि अगस्त में हमें एक स्मार्टफोन भी मिल जाएगा। अब देखते हैं स्मार्टफोन का नाम क्या होता है, बट येस कुछ इंटरेस्टिंग चीजें यहाँ पे हुई हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल रिपोर्ट्स कह रही हैं कि iQOO 3 Pro smartphone launch होने वाला है, जिसमें आपको 120 वॉट्स की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट मिलेगी। और सा-, और साथ ही साथ आज मैंने स्पॉट किया iQOO का फ्लैश चार्ज और iQOO का सुपर फ्लैश चार्ज India में, मतलब India में iQOO ने ऑलरेडी इन दोनों ही अलग-अलग टेक्नोलॉजीज को ट्रेडमार्क कर लिया है, पेटेंट कर लिया है, ट्रेडमार्क कर लिया है। तो यस, अगर ये ट्रेडमार्क हो गया India में तो ऑफकोर्स we can expect कि 120 वॉट्स वाले स्मार्टफोन्स iQOO की तरफ से हमें India में भी जल्दी ही देखने को मिलने वाले हैं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप एक मार्वल फैन हो तो कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं कि शील्ड की फुल फॉर्म क्या है। आ, मैं ऑफकोर्स एक डीसी फैन हूं। कल मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था सुबह की टेक स्टफ में आ, कि भाई मैं मेरा फेवरेट डीसी सुपर हीरो कौन है। इस टी शर्ट से आप पता लगा सकते हैं कि मेरा फेवरेट सुपर हीरो कौन है। और बहुत कम लोगों ने इसके बारे में सही से जवाब दिया। कुछ लोग कह रहे थे बैटमैन, कुछ लोग कह रहे थे, किसी किसी ने स्पाइडरमैन भी कहा। तो ठीक है, जैसा भी है, बट आज की वीडियो का क्विज आपके लिए यही है कि शील्ड की फुल फॉर्म क्या है। आगे बढ़ते हैं Realme की तरफ है। Realme इस साल अपना डेब्यू कर रहा है IFA 2020 में, जो कि बर्लिन में होगा। एंड सुनने में आ रहा है कि इसमें Realme अपना Realme X3 Pro smartphone unveil कर सकता है। ग्लोबली भी अनवील होगा और India में भी ऑफकोर्स आपको साइमल्टेनियसली सब्सिक्वेंटली मिल जाएगा। सो Realme X3 Pro में अब सुनने में आ रहा है, मैंने भी आपको कल यही बताया था, गेस मेरा भी यही था कि 125 वॉट्स की फास्ट चार्जिंग होगी। और आज नई रिपोर्ट निकल के आई कि यस, Realme X3 Pro में हमें 125 वॉट्स की फास्ट चार्जिंग मिल सकती है। आगे बढ़ते हैं OnePlus की तरफ। एंड OnePlus की तरफ से ही आज की लास्ट न्यूज भी हमारे लिए आई है। एंड OnePlus Nord का बारह जीबी वेरिएंट या ट्वेल्व जीबी जो रैम वेरिएंट था वो फाइनली अब Geekbench डेटाबेस वेबसाइट पे हिट कर चुका है। So of course twenty first of July को लॉन्च होने वाला है और जल्दी ही हो सकता है आपको मेरी तरफ से कुछ ना कुछ OnePlus का मिल ही जाए। प्राइसिंग मैं लीक अभी कर देता, सीरियसली मेरा मैं अभी मन कर रहा था कि मैं लीक कर दूं, बट इसके लिए एक अलग सी वीडियो हो सकता है हम बना लें, कोई पता नहीं, अभी कंफर्म नहीं है, बट येस हो सकता है आपको मैं एक अलग वीडियो इसकी बना के दे दूं। अगर आप चाहते हो कि मैं प्राइसिंग लीक करूं, कमेंट सेक्शन में आप बोल सकते हो कि प्राइस लीक कर दे, या थोड़ा एक्सपेक्टेड प्राइस तो मैं लीक कर ही सकता हूँ ना, है ना, मतलब जो डब्बे वब्बे पे लिखा होगा, थिंक अबाउट इट। और खत्म करते हैं आज की न्यूज OnePlus Nord के कलर से। फाइनली ऑफिशियली OnePlus Nord के color variants निकल के आ चुके हैं, grey onyx and blue marble. ये कुछ टाइम पहले टेलीग्राम वगैरह पे जो एक लीक सर्कुलेट हो रहा था ना यार, वो पूरा का पूरा लीक ही सही है, उसमें से मुझे नहीं लगता अभी तक कुछ भी गलत हुआ है। आ, ये color variants भी वहां पे कहे गए थे, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई की launch date थी वो भी कही गई थी, बट यस जब तक यार चीजें या तो मैं अपना खुद का सोर्स हो मेरा, या फिर क्या बोलते हैं मैंने खुद से फाइंड आउट किया हो, तब तक मैं आपको ढंग से बता सकता हूँ कि यस ये confirmed है। दूसरे लीक्स के बारे में बोलना थोड़ा सा मुश्किल होता है, बट यहाँ पे तो OnePlus ने अपने फोरम पे ऑफिशियली बोल दिया है कि यस OnePlus Nord आएगा ग्रे ओनिक्स और ब्लू मार्बल में। और आगे उन्होंने एक और इंटरेस्टिंग चीज लिखी है, वो कह रहे हैं कि Nord in blue marble is reflective, striking and smooth to the touch, while grey onyx has a metallic finish under the glass. Under the glass से क्या मतलब है अब आप खुद समझ लो। प्लास्टिक और ग्लास का जो हमें कंफ्यूजन था यहां पे कहीं ना कहीं वो लग रहा है कि क्लियर हो चुका है। और आज की वीडियो को पोल आपके लिए कि Redmi Note 9 स्मार्टफोन जो कि लॉन्च हो रहा है अभी एक दो दिनों में, आज होगी 18, परसों लॉन्च हो रहा है Redmi Note 9 India में। ऑफकोर्स अनबॉक्सिंग आपको हमारे चैनल पे भी मिल जाएगी। ये स्मार्टफोन आपको क्या लगता है कि ये चलेगा कि नहीं चलेगा? Poco M2 Pro अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है, Redmi Note 9 Pro already available है, Redmi Note 9 Pro Max भी अवेलेबल है। क्या आपको लगता है कि Redmi Note 9 India में चल पाएगा considering the price point and everything? Community section में जाके पोल करके आप हमें बता सकते हैं।
और वीडियो खत्म करने से पहले कल के कमेंट्स पढ़ लेते हैं। बालाजी कह रहे हैं, बालाजी, बाला स्पेस जी, लक्ष्मीपति बालाजी नहीं, बाला श्रीनिवास कह रहे हैं Yahoo is a backronym for yet another hierarchical official oracle. नहीं, आपने लिखा है yet another hierarchically organised oracle. अब क्या लगता है आपको कि जो मैंने पहले बोला वो सही था या ये जो इन्होंने कहा है वो सही था? आप कमेंट सेक्शन में मेरे को बता सकते हो कि कौन सही था यहाँ पे। सुन रहे हो ना? जेनिल चौधरी आगे कह रही हैं government should have provided some financial help to the employees of the companies whose apps were banned. Maybe आप लोगों का क्या है, कहना है इसके बारे में, आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Uh, मुझे तो ऑफकोर्स मैं तो यही कहूंगा कि अगर किसी की जॉब गई है तो उसको एक फाइनेंशियल अगर बैकअप हो जाए, कुछ एड मिल जाए, कुछ हेल्प मिल जाए, तो nothing better than that. But still आप लोगों का क्या विचार है इस बारे में, आप कमेंट में हमें बता सकते हैं। राजीव कपूर साहब आगे कह रहे हैं, मुकुल भाई मैं तो अभी भी यही हूं, मगर आप मत बैठे रहना क्योंकि रात के भी बर्तन मांजने हैं आपको भी और मुझे भी। अच्छा, आपका भी यही हाल है? ओहो, चलो मेरा तो मैं समझ सकता हूँ, करना पड़ता है, बट चलो ठीक है। अब मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है कि यार मेरे अलावा और भी बहुत सारे लोग हैं जिनको बर्तन वगैरह मांजने पड़ते हैं। आप में से कितने लोगों को बर्तन मांजने पड़ते हैं घर में? मेरे को पता है मेरी मम्मी देख रही है वीडियो, तो ऑफकोर्स आपको तो करनी पड़ते हैं। अजय ने हाथ खड़े कर दिए पीछे से, stylish things is doing the same. Domino भी हाथ खड़ा कर रहा है, डोमिनो कह रहा है मेरे को भी अपने जो बर्तन है वो मांजने पड़ते हैं। मतलब वो, वो जब when he Eats no, तो वो ही cleans, He licks and या of course that was the word.
He licks it.
तो आप में से कितने लोगों को बर्तन मांजने पड़ते हैं घर में? अगर आप पेरेंट हैं या अगर आप खुद बच्चे हैं, झूठ नहीं बोलना यार, झूठ बोलोगे तो क्या मिलेगा, ठीक है ना?
तुम भी झूठ नहीं बोलना।
मैं झूठ नहीं बोल रहा यार, मैं तो
तुम झूठ बोल रहे हो, तुम्हें मांजने पड़ते हैं।
चलो हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं कमेंटेटर ऑफ द डे की तरफ। And tech boy, Tech Boy is the commentator of the day. वो कह रहे हैं, your tech stuff is getting funny day by day. Keep it up, brother. I personally love this type of content. Fun plus tech news. Yes, uh, यार मैं आपको एक ऑनेस्टली एक चीज बताता हूँ। मैं I don't know whether, uh, ये सही है कि नहीं, बट I believe मैं जब कॉलेज में पढ़ाता था मैं ऐसे ही पढ़ाता था बकवास कर करके। और, uh, uh, I am not saying I was faking it, uh, you know, tech stuff में पहले भी, uh, बट, uh, वो तरीका मेरे को कहीं ना कहीं थोड़ा सा फॉर्मल सा लग जाता है। That's not me, that's, uh, seriously not me. मैं एक्चुअल लाइफ में जो हूँ, uh, मैं चाहता हूँ कि वैसे ही, uh, Tech Stuff भी आपको मिले। सो, uh, मेरे को तो लग रहा है कि लोगों को पसंद आ रहा है ये तरीका, क्योंकि मैं यही हूँ आप लोगों के लिए। बट स्टिल आज आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि मैं वही सीरियस तरीके से बैठ के आपको सीधा सीधा न्यूज बताऊं, industry grade news, because that's what I believed in. Uh, when we started this channel, my initial thoughts were कि आपको कंटेंट मिलना चाहिए जो अभी भी मिल रहा है। ऑफ कोर्स कंटेंट आपको हमेशा मिलेगा, but this way I can open up all the way more. Uh, you know, we can have again one to one conversations. आप लोग कमेंट्स में भी, uh, इंटरेस्टिंग बातें बताते हैं जो मैं यहाँ पे आपको रीड आउट करके बताता हूँ। सो काइंड ऑफ मेरे को ये लग रहा है कि ये जो एक फैमिली बनती जा रही है, कम्युनिटी ऐसे स्ट्रांग हो रही है और नॉलेज भी शेयरिंग होती है यार। कमेंट्स में हम इतनी इंटरेस्टिंग चीजें बताते हैं। कल का जो आज सुबह की वीडियो वो जो स्टफ you should know था वो भी इंटरेस्टिंग चीज थी कुछ, तो मेरे हिसाब से तो ये चीज अच्छी है। बट स्टिल आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो अगर आप चाहते हो कि मैं मजाक ना करूं तो मैं तब भी करूंगा, बट स्टिल आप बताना पक्का से।
और वीडियो खत्म करते हैं स्टफ यू शुड नो के साथ। एंड भावेश अग्रवाल जी ने हमें फिर से एक इंटरेस्टिंग फैक्ट प्रोवाइड किया। वो कह रहे हैं Iceland is so safe that parents routinely leave their babies alone to nap outside in their strollers while they run their uh, you know errands and uh, whatever they uh, work they have to do, bartan manjna and everything. Iceland is so safe. The, so this is some interesting stuff uh, that we all should know. Uh, yes, I hope, I pray कि पूरा वर्ल्ड ऐसा ही हमेशा सेफ हो, सारे uh, लोग यू नो खुल डुल के आराम से कहीं पे भी जा पाए without without worrying about anything. चाचा चौधरी के घर के uh, दरवाजे हमेशा खुले रहते हैं। आई होप कि एक टाइम आए फ्यूचर में ह्यूमैनिटी का कि हम सारे लोगों को ताले ना लगाने पड़े घर में। उसी होप के साथ आज की वीडियो खत्म करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई, don't forget like, share and subscribe if you haven't already. God bless you all, peace. सुबह की वीडियो देख लेना, नौ बजे की आ चुकी है। कुछ लोग मेरे को बताते हैं कि यार सुबह सुबह हम नहीं देख पाते वीडियो, ऑफिस वगैरह जाना होता है, ड्राइव करना होता है, ड्राइव करते टाइम आप वीडियो मत देखो, शाम को एक साथ देख लो। अगर आपने अभी भी नहीं देखी अब देख लो, आ, फिर भी नहीं देखनी तो आगे आपकी मर्जी, बट स्टिल कल तक के लिए धन्यवाद। और आपको बीच में हो सकता है कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज मिल जाए। और कल है हमारा संडे स्टफ, क्वेश्चन पूछिए जितने क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आ, मैं आंसर दूंगा जितने आंसर दे पाता हूं, ठीक है। तो चलो अब चलो जाओ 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 चलो चलो, okay, have a good day you all, God bless you all, peace. चलो खत्म, बस रोज रोज नहीं मैं बैठा हुआ यही रहूंगा, लेकिन अब वीडियो इतनी ना वीडियो लेंथ हो जाती है, फिर तीन चार कमेंट आते हैं, इतनी लंबी वीडियो मत करो, टाइम स्टैम्प भी है दो दो जगह, फिर वो जो सीख बार होता है ना यूट्यूब का, उन्होंने भी अलग अलग बना रखे हैं खोपचे, ये वाली वीडियो देख लो, ये वाला वो देख लो देख लो, फिर भी वो फिर कहते हैं लोग वीडियो लंबी हो रही है।
बोर मत करो, निकलो यार।
म्यूजिक।